नमस्कार, Newsclick में आपका स्वागत है। Newsclick के खोज खबर कार्यक्रम में आज हम आपके साथ बातचीत करेंगे कि किस तरह से जो मीडिया है और ख़ास तौर से जो मुख्य धारा के टीवी पत्रकार हैं, उनके चैनल्स हैं, उनके बारे में जिस तरह की चिंता लोगों में है, जिस तरह का एक परसेप्शन, अवधारणा लोगों में बनी है, क्या वो अच्छा है लोकतंत्र के लिए, मीडिया के लिए, हमारे आपके लिए? किस तरह से लोग मीडिया को लेकर एक शंका की निगाह से देख रहे हैं और बात कर रहे हैं। जी हाँ, सही समझा आपने, हम बात करने जा रहे हैं दिल्ली के शाहीन बाग़ के बारे में। शाहीन बाग़ में वहाँ News Nation के जो पत्रकार हैं दीपक चौरसिया, जिन्होंने ट्वीट करके बताया कि उनके साथ अभद्रता हुई। उन्होंने यह भी कहा कि उनकी जो स्थिति थी वह मॉब लिंचिंग जैसी स्थिति थी। इस पे दो ढंग से बातचीत हो सकती है। सबसे पहली ये जो एक किसी भी पत्रकार को करना चाहिए कि घटनाक्रम क्या था, हुआ क्या था, और दूसरा जो हुआ उसके पीछे वजह क्या थी। लगातार सोशल मीडिया पे अलग ढंग से कैंपेन चलाया जा रहा है शाहीन बाग़ के खिलाफ। हम सब पत्रकार वहां जा रहे हैं, रिपोर्ट कर रहे हैं, जो दिखाई दे रहा है वो रिपोर्ट कर रहे हैं। जो भाजपा समर्थक मीडिया है, BJP IT cell वाला जो मीडिया है, वह जिस तरह से महिलाओं के बारे में पाँच सौ रुपये से लेकर बिरयानी खाने के बारे में तमाम दुष्प्रचार कर रहा है, उसको लेकर खबरें बनाता रहा है और इसे लेकर लोगों में बहुत गुस्सा है। ये इत्तेफाक था कि जिस समय दीपक चौरसिया के साथ जो कुछ भी हुआ वहां पर, उस समय मैं बिल्कुल मंच के पर, अ, करीब थी। उस समय दो वहाँ के जो स्थानीय कवि हैं वो अपनी कविताएं पढ़ रहे थे। एक डॉक्टर हलीम हैं, ज़रीन हलीम, वह कविता पढ़ रही थी और उसके बाद शोभा सिंह ने शाहीन बाग़ पे कविता पढ़ना शुरू किया। ठीक उसी समय ये जो पूरा घटनाक्रम है, आप पाएंगे कि तीन बजे के करीब मंच के पास, अ, दीपक चौरसिया और उनकी टीम पहुंचती है और जो पूरा घटना है वह करीब चार बीस, चार तीस के करीब, अ, इस तरह से हमारे सामने आता है। उनकी पूरी टीम, अ, पहुंचती है मंच के आसपास। उस समय वहाँ पे लोग ये कहते हैं, जो आयोजक हैं और ख़ास तौर से जो महिलाएं वहाँ पे संचालन कर रही हैं, वह उनसे रिक्वेस्ट करती हैं कि आप मंच के बिल्कुल सामने ना खड़े हों, क्योंकि यहाँ लोग जो बोल रहे हैं उन्हें लोग देख नहीं पा रहे हैं। ठीक इसी समय कुछ अलग ढंग की आवाज़ें भी आना हमारे सामने शुरू होती हैं, अलग ढंग की चिंता सामने आती है कि आखिर यह क्या दिखाना चाह रहे हैं और जो ये यहाँ से रिकॉर्ड करेंगे क्या वही दिखाएंगे या कुछ और दिखाएंगे। ठीक इसी समय उनके साथ यह रिक्वेस्ट होती है, मंच पे बाकायदा माइक से ये अनाउंस, अ, किया जाता है कि हम दीपक चौरसिया जी से यह दरख्वास्त करते हैं कि वह यहाँ से लाइव शो करें।
और इसके पीछे जो आयोजक और जो महिलाएं बैठी हैं उनकी चिंता ये है कि लगातार जो उनका टीवी चैनल शाहीन बाग़ को एक जिहादियों का अड्डे के तौर पे दिखा रहा है, पाँच सौ रुपये में बिकने वाली औरतों के रूप पे दिखा रहा है, बिरयानी खाने के लिए पिकनिक मनाने वाली औरतों के तौर पे दिखा रहा है, इससे उन्हें गहरी नाराजगी थी। इसके बाद थोड़ी सी कोशिश होती है कि वह मन से थोड़ी दूर चले जाएं और वह मन से बाहर निकलकर बगल में ही वहाँ पे जो महिलाएं हैं उनसे बात करना शुरू करते हैं। कुछ संगी साथी जो वहाँ पर थे उनका कहना था कि उनके साथ जो टीम आई हुई थी उसकी तैयारी पहले से दूसरे ढंग की थी। तीन चार लोग अलग-अलग ढंग से फोन पर रिकॉर्डिंग कर रहे थे। उन्हीं में से एक ने किस महिलाओं से बातचीत की और उन्होंने पूछा क्या पाँच सौ रुपये वाकई कुछ लोगों को मिले हैं? और इसके बाद अचानक दीपक चौरसिया के पास एक कागज़ आता है और लोगों के बीच में यह कयास होता है, एक गुस्सा आता है कि क्या वह कुछ ऐसा बोलने जा रहे हैं जो उनके संगी साथी लगातार महिलाओं से पूछ रहे हैं, क्या उसी ढंग की रिपोर्टिंग होने जा रही है? वहाँ पे जो महिलाएं हैं वह भी उनसे उठकर वहाँ पर बोलती हैं कि क्या आप लाइव ब्रॉडकास्ट करेंगे, हम देख पाएंगे आप जो दिखाना चाहते हैं, या आप बाद में जाकर स्टूडियो में एडिट करके कुछ और वीडियोस के साथ दिखाएंगे। यहाँ यह समझने की ज़रूरत है कि जिस तरह का गुस्सा है महिलाओं में मीडिया को लेकर, ये सिर्फ दीपक चौरसिया या कुछ पत्रकारों की बात नहीं है। हम भी जब जाते हैं वहाँ पर महिलाएं पूछती हैं और ये बहुत वाजिब सवाल है उनका कि हम क्या दिखाना चाहते हैं, अब तक हमने क्या दिखाया और हमारा पर्सपेक्टिव क्या है। मीडिया ने जो अपनी छवि बना रखी है उस छवि की वजह से ही आज तमाम पत्रकारों को, सिर्फ दीपक चौरसिया ही नहीं, तमाम पत्रकारों को क्रेडिबिलिटी का क्राइसिस हो गया है। मीडिया के सामने सबसे बड़ा सवाल है कि हमारी साख पर बट्टा लगा हुआ है। अगर वहां पे महिलाएं इतने दिनों से मैं जा रही हूं और मुझसे भी पूछ रही हैं कि बाकी मीडिया ऐसा क्यों दिखा रहा है और मेरे पास कोई जवाब नहीं है। यही सवाल वहां दीपक चौरसिया और उनकी टीम से पूछा गया। जिस तरह से एक धक्का मुक्की की कंडीशन वहां बनी, स्थिति बनी, उसे कोई जायज नहीं ठहरा रहा, हम भी जायज नहीं ठहरा रहे, उनको जगह दी जानी चाहिए थी। लेकिन यहाँ जो मैं सवाल आपके सामने रखना चाहती हूँ कि जब महिलाएं वहां पर ये सवाल उठा रही थीं, जब वहां आयोजक यह सवाल उठा रहे थे, इसका जवाब दिए बिना बिल्कुल मंच के ठीक सामने से जिस तरह से दीपक चौरसिया ने रिकॉर्डिंग शुरू की, उसने एक संदेह के वातावरण को और बलवती किया। लोगों के दिमाग में लगा कि यह क्या दिखाना चाह रहे हैं। और वहां अगर आप उनका ही फुटेज देखें, जो लोग हाथ उठा के बोल रहे हैं कि अभी आप ये रिकॉर्डिंग बंद करिए, पहले हमसे बात करिए, हम चाहते हैं कि हमें पहले क्लियर हो कि आप कैसे दिखा रहे हैं। और जो अलग-अलग आपके लोग कागज़ और मोबाइल लेकर रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, इससे भी हमें संदेह है। यह लोग बोल रहे थे वहीं जो मंच के आसपास खड़े हुए थे। और यहाँ पर जो मंच का संचालन कर रही थी इकरा, उन्होंने जिस मैच्योरिटी का पूरा परिचय दिया वह ज़बरदस्त है। वहां पे वो मंच में कूद कर पहुंची और उन्होंने घोषणा की कि किसी भी तरह की हिंसा नहीं होनी चाहिए, और किसी भी तरह की हिंसा हुई भी नहीं। जिस तरह की बात वो कर रहे हैं कि मॉब लिंचिंग की का सामना करना पड़ा, ऐसा लगता है कि दीपक चौरसिया और उनके समर्थन में जो लोग खड़े हैं उन्होंने मॉब लिंचिंग वाले वीडियोस देखे ही नहीं हैं। पत्रकारों पे जब हिंसा होती है तो वो वीडियोस उन्होंने देखे ही नहीं हैं। यहाँ पर एक भीड़ थी जो उग्र थी, जो गुस्से में थी, और उसने सीधे सीधे कहा कि आप अभी अपना कैमरा बंद करिए। और ये वही भीड़ है जो दीपक चौरसिया को दोनों तरफ से कवर करके मेरी आंखों के सामने मंच के पीछे से जो रास्ता बना हुआ है वहां से निकाल के ले गई। उसने यह सुनिश्चित किया कि दीपक चौरसिया और उनकी जो पूरी टीम है उस पर किसी भी तरह की फिजिकल हिंसा ना हो। इसमें जो महिलाएं मंच का संचालन कर रही थी वे और जो पुरुष वहां पे वॉलंटियर खड़े हुए थे, उन्हें थोड़ा पहले ये कोशिश करनी चाहिए थी कि जब उनका कैमरा रोका जा रहा था, कैमरे को पकड़ा जा रहा था, तब निश्चित तौर पे जिस तरह का एक अफरा तफरी का माहौल बना था वह शाहीन बाग़ के आंदोलन के लिए भी बहुत खतरनाक है, जिसे वे खुद भी मान रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन जो बहुत बड़ा सवाल निखिल वागले ने भी पूछा है, जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, उस सवाल पर भी ध्यान देना जरूरी है कि क्या मकसद था इस तरह से अपनी टीम के साथ वहां जाने का, क्या मकसद था तीन चार और लोग जो उनके इर्द गिर्द थे, जो कैमरे पर रिकॉर्डिंग कर रहे थे, उसको उसके पीछे जो पूरा एक माहौल बनाया गया था मंच के चारों तरफ, मकसद क्या था दीपक चौरसिया का? क्या कुछ ऐसा ही सीन दीपक चौरसिया चाहते थे और वैसा ही सीन बिल्कुल बना? क्योंकि उन्होंने ये नहीं बताया कि कौन लोग थे जो उनको इतने लोगों की भीड़ में बिल्कुल सुरक्षित बाहर तक ले गए। क्या किसी मॉब लिंचिंग या किसी हिंसक भीड़ में ऐसे लोग अभी तक हमें सामने दिखाई दिए हैं? नहीं दिखाई दिए हैं। लेकिन यहां पर खुद मैंने अपनी आंखों से देखा कि जैसे ही कुछ लड़के जो उग्र हुए, जिनको गुस्सा था कि दीपक चौरसिया कोई भी कमिटमेंट नहीं कर रहे हैं शाहीन बाग़ की कवरेज को लेकर, उन्हें रोकने के लिए जो सामने आए वे आयोजकों में से एक थे। वे महिलाएं थीं, वे लड़कियां थीं जो वहां पर मैनेज कर रही थीं, और उन्होंने ही इस बात की गारंटी की कि किसी के ऊपर किसी भी तरह की हिंसा नहीं होनी चाहिए। इस बात का भी उल्लेख जब हम और आप कर रहे हैं, जब मीडिया के तमाम सीनियर लोग कर रहे हैं, इस बात का भी उल्लेख होना चाहिए कि एक रूप जो बहुत ही खराब हो सकता था, जिसकी पूरी गुंजाइश थी वहां पे, जिस तरह का टेम्परामेंट है, जिस तरह का गुस्सा है, हताशा है, निराशा है लोगों में, और ख़ास तौर से मीडिया को लेकर गंभीर सवाल हैं, वहां पर इस तरह की कोई अभद्र घटना नहीं घटित हुई।
इसका श्रेय किसको जाता है? दोस्तों, हम मीडिया की साख को लेकर लगातार बात करते रहे हैं और यहाँ पर भी साख का ही सवाल है। सवाल ये है कि जब इतने दिनों से शाहीन बाग़ और पूरे देश में जो शाहीन बाग़ फैले हुए हैं, यहाँ जो महिलाएं बैठी हुई हैं, इनका जो दुख दर्द है, जिसे दीपक चौरसिया खुद जो वीडियो जारी करते हैं उसमें भी बताते हैं कि वो उस उनके सवालों को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, उनके बारे में बातचीत करना चाहते हैं। अगर ये वाकई उनके सवालों को रिप्रेजेंट करना चाहते थे, उनको जगह देना चाहते थे, तो आखिर उन महिलाओं को जो वहाँ बैठी थीं यह भरोसा क्यों नहीं हुआ? हम यहाँ किसी के भी इंटेंशन की बात नहीं कर रहे, हम यह नहीं बात कर रहे कि दीपक चौरसिया का असली मकसद क्या था, क्योंकि यह मकसद वह जान सकते हैं, उनकी टीम जान सकती है। लेकिन बतौर पत्रकार हमें यह सोचना होगा कि अगर एक मीडिया कर्मी अपने ब्रांड के साथ जा रहा है, जिसे हमने पहले भी देखा है, जंतर मंतर पे भी देखा है कि जैसे ही रिपब्लिक टीवी, जी टीवी, बाकी टीवी चैनल्स आते हैं, जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो आंदोलनकारी हैं, वे नारा लगाते हैं गोदी मीडिया गो बैक। आप ये बात कह सकते हैं, लोग कह रहे हैं कि आंदोलनकर्ताओं को ये अधिकार नहीं है कि वह सेलेक्ट कर सके, वो चुनाव कर सके कि कौन सा मीडिया उनके पास आएगा और कौन सा मीडिया नहीं आएगा। बात सही है, मीडिया का काम है, कहीं भी आप खड़े हों, किस भी तरह की खबर दिखाना चाहते हों, आपको आज़ादी है। लेकिन साथ ही मीडिया जब एक ही तरह की खबरें दिखाता रहता है, उसकी जो छवि बनती है, उससे जिन लोगों के हित प्रभावित होते हैं, उन्हें भी अपनी नाराजगी अभिव्यक्त करने का अधिकार है। और यह हम देख रहे हैं, चाहे जामिया हो, जेएनयू हो, अलीगढ़ हो, लखनऊ हो, हैदराबाद हो, हर जगह आंदोलनकारियों को, एक बड़ी जमात को इस बात पे बिल्कुल भरोसा नहीं रहा है कि ये जो मीडिया चैनल्स हैं, कुछ अखबार जो हैं, कुछ सोशल मीडिया साइट्स जो हैं, उनकी दुख दर्द को, उनकी बातों को सही ढंग से दिखाएंगे। मुझे लगता है यह सवाल सिर्फ एक इंडिविजुअल का नहीं है यहाँ पर, यह बड़ा सवाल है मीडिया की साख का। मीडिया की साख जिस तरह से कुछ संस्थानों ने उसे दाव पे लगा रखा है, उसे बिल्कुल निचले पायदान पे पहुंचा रखा है, हमें और आपको यह सोचना होगा कि ये जो साख पर बट्टा लगा है, इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। ये जो एक मिसट्रस्ट है सत्ता के प्रति, मीडिया के प्रति, इस मिसट्रस्ट को तोड़ने की बहुत ज़रूरत है और यह एक बहुत बड़ी चुनौती के तौर पर हमारे और आपके सामने है। खोज खबर के इस कार्यक्रम में बस इतना ही।